जो नेक्स्ट जो दायित्व है वो है कैश मेमो व गारंटी वारंटी कार्ड प्राप्त करना ना भूलें। आप कोई भी प्रोडक्ट खरीदते हैं तो उस समय क्या करना है, आपको उसका बिल लेना है, ठीक है। इसके अलावा अगर आपने कोई इलेक्ट्रॉनिक आइटम ख़रीदा है या कोई ऐसे प्रोडक्ट ख़रीदा है जिसमें आपको गारंटी या वारंटी पीरियड मिल रहा है तो उसे लेना ना भूलें। ये आपके लिए इन फ्यूचर भविष्य में क्या होगा, यूज़फुल होगा, ठीक है। आठवां बिंदु जो है या आठवां दायित्व है वो है जल्दबाजी में क्रय न करें। बिल्कुल सही बात है, हड़बड़ी में कभी क्रय नहीं करना चाहिए कि नहीं ये प्रोडक्ट की बहुत ज़रूरत है, अब हमने उस प्रोडक्ट को देखा ही नहीं और जल्दी जल्दी में परचेज़ कर लिया। अब जल्दी जल्दी में परचेज़ तो कर लिया, लेकिन जिस चीज़ की हमें ज़रूरत थी, क्या हमारी वो नीड जो आवश्यकता है वो पूरी हो रही है, ये चीज़ भी देखना ज़रूरी है। या जो बेनिफिट्स हमें उस वस्तु या सेवा से मिलने वाले थे, क्या वो बेनिफिट्स हमें मिल रहे हैं? नहीं। तो जल्दबाजी में कोई भी क्रय न करें। फिर इसके बाद बात आती है कि पर्यावरण का बचाव करें। देखिए बच्चों, जो एक उपभोक्ता है उसका दायित्व यह भी है कि वह पर्यावरण का बचाव करे। फॉर एग्जांपल, मैं आज के समय में इस कोविड काल में आपको बताना चाहूँगी कि जैसे कि यह गवर्नमेंट के गाइडलाइंस के अनुसार है कि हर व्यक्ति को मास्क लगाना कंपलसरी है और साथ ही साथ हैंड सैनिटाइज़र यूज़ करना भी ज़रूरी है। लेकिन चूँकि पर्यावरण की बात कर रहे हैं हम इस बिंदु में, तो जैसे कि हम देखते हैं कि सड़कों पर और नालों में क्या होता है, बहुत सारे मास्क फेंके पड़े हैं जो कि इस पर्यावरण को प्रदूषित कर रहे हैं। साथ ही साथ आप देख सकते हैं प्लास्टिक की बॉटल्स में लोग पानी पीते हैं और उसे इधर उधर फेंक देते हैं। अगर बहुत से लोग ऐसे होते हैं जो चिप्स के पैकेट्स खा रहे हैं, उसे रोड में ही फेंक दिया, डस्टबिन में नहीं डाला, तो इस तरीके से क्या होगा, आपका पर्यावरण ही क्या हो जाएगा, अशुद्ध हो जाएगा, गंदा हो जाएगा। और इसके साइड इफ़ेक्ट्स किसको होंगे, आपको यानी उपभोक्ता को ही होंगे। तो उपभोक्ता का ये बहुत बड़ा दायित्व है कि पर्यावरण को किस तरीके से शुद्ध रखा जाए और उसके किस तरीके से बचाया जाए। नेक्स्ट हमारा जो अंतिम बिंदु आता है या अंतिम दायित्व इसमें आता है वो है उपभोक्ता का ईमानदार होना ज़रूरी है। जी बिल्कुल, उपभोक्ता का ईमानदार होना ज़रूरी है। किसी भी उपभोक्ता को जो है जमाखोरी से बचना चाहिए। जमाखोरी, इसके अलावा कालाबाजारी, इन सब चीज़ों से दूर रहना चाहिए, क्योंकि जो एक उपभोक्ता है, ठीक है, वो इस पूरे सोसाइटी का पार्ट है, यानी समाज का पार्ट है। तो समाज में रहने वाले हर व्यक्ति का वह अधिकार है कि समाज में जो वस्तुएँ उपलब्ध हैं या जो संसाधन उपलब्ध हैं वो उनका बराबरी से उपयोग करे। तो यदि कोई उपभोक्ता क्या करेगा, जमाखोरी करने लग जाएगा, कालाबाजारी करने लग जाएगा, तो उसमें दूसरे उपभोक्ताओं को नुकसान का सामना करना पड़ेगा। तो उपभोक्ताओं को अपने दायित्व के बारे में जानना चाहिए और अगर वो अपने दायित्व को अच्छी तरीके से निभाते हैं तो बिल्कुल वो अपने अधिकारों को इस्तेमाल कर सकते हैं।
बच्चों, हमने उपभोक्ता के दायित्व भी जान लिए। आइए अब देखते हैं कि उपभोक्ता संरक्षण के उपाय एवं साधन कौन-कौन से हैं, यानी ways and means of consumer protection. Ways and means of consumer protection, जैसे कि आप देख रहे हैं, उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम 1986 के तहत ऐसे बहुत से उपाय किए गए हैं जो कि हम बिंदुओं के माध्यम से जानेंगे कि कौन-कौन से ऐसे उपाय हैं। तो जैसे कि स्क्रीन पर आप पहला बिंदु देख रहे हैं, वह है व्यवहार द्वारा स्वतः नियमन यानी सेल्फ रेगुलेशन बाय बिजनेस। अब बहुत सी व्यावसायिक इकाइयाँ या कंपनियाँ ऐसा चाहती हैं कि उनका जो कस्टमर है, कस्टमर का जो वॉल्यूम है, मतलब उनके नंबर्स ऑफ कस्टमर हैं या उपभोक्ताओं की संख्या है, वो ज़्यादा से ज़्यादा रहे। तो उस स्थिति में वो क्या करती हैं, वो खुद ही रेगुलेट करती हैं, मतलब खुद ही नियमित करती हैं। जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया है कि वह समस्या निदान सेल या ग्रीवियंस रिड्रेसल सेल बनाती हैं, ताकि अगर वस्तुओं और सेवाओं से किसी को समस्या है तो वह व्यक्ति या वो उपभोक्ता स्वयं आकर के उन्हीं की कंपनी के ग्रीवियंस रिड्रेसल सेल में कंप्लेन कर सकते हैं और वे लोग ही क्या करेंगे, उनके ग्रीवियंस मतलब उनकी समस्या का समाधान करेंगे। तो इस तरीके से हमने पहला बिंदु समझा। दूसरा बिंदु जैसे कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं वो है व्यावसायिक संघ यानी बिजनेस एसोसिएशंस। अब ये व्यावसायिक संघ क्या करते हैं, व्यवसायियों के लिए एक आचार संहिता यानी कोड ऑफ कंडक्ट का निर्माण करते हैं। अब इस कोड ऑफ कंडक्ट के अनुसार उनको यह तय किया जाता है या यह बताया जाता है कि उन व्यवसायियों को अपने उपभोक्ताओं के साथ किस तरीके से व्यवहार करना है। फिर जो तीसरा उपाय है वो है उपभोक्ता जागरूकता यानी कंज्यूमर अवेयरनेस। अब कंज्यूमर अवेयरनेस कैसा होगा, जब उपभोक्ता को शिक्षा दी जाएगी, मतलब एजुकेशन दिया जाएगा, उसके उपभोक्ताओं को उनके अधिकारों के बारे में जानकारी दी जाएगी, तो इस तरीके से कंज्यूमर्स को जागरूक बनाया जाएगा। आपने कई टीवी एडवर्टीजमेंट्स भी देखे होंगे जिसमें कि कंज्यूमर को जागरूक करने के लिए एडवर्टीजमेंट बनाया था, जैसे कि आपने देखा होगा जागो ग्राहक जागो। आइए उसकी एक झलक देखते हैं। जैसे कि हमने एडवर्टाइजमेंट में देखा कि जागो ग्राहक जागो एक एडवर्टीजमेंट है जिसमें उपभोक्ता जागरूकता कार्यक्रम है ये, और इसमें उपभोक्ता को उनके अधिकारों के प्रति और उनके दायित्वों के प्रति जागरूक किया जा रहा है। जो अगला बिंदु है वो है उपभोक्ता संगठन यानी कंज्यूमर ऑर्गेनाइजेशन। ये ऑर्गेनाइजेशन वो होती हैं जो उपभोक्ता हैं उनको शोषण से बचाती हैं और अगर वो शोषित हो जाते हैं तो उनको वापस किस तरीके से क्षतिपूर्ति या लाभ प्रदान कर सके, वह इनके पीछे कार्य करती हैं। तो अंतिम बिंदु इसमें जो आता है उपभोक्ता संरक्षण के उपाय एवं साधन में है, वह है सरकार। सरकार क्या करती है, उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम 1986 के अंतर्गत वो सारे कदम उठाती हैं जिससे कि वो उपभोक्ता को शोषण से बचा सकें और अगर उपभोक्ता को समस्या है तो उनकी समस्याओं का निदान कर सके। इसके लिए जैसे कि आप जानते हैं उन्होंने थ्री टायर मशीनरी यानी तीन स्तरीय न्यायिक तंत्र बनाया हुआ है, जैसे कि डिस्ट्रिक्ट फोरम, दूसरा है फिर राज्य आयोग और तीसरा है राष्ट्रीय आयोग। तो ये तीन तंत्र बनाए हैं, ये त्री-, तीन न्यायिक तंत्र इसलिए बनाए गए हैं कि अलग-अलग स्तरों पर वह अपने उपभोक्ता की समस्याओं का समाधान कर सके। आइए, जैसे कि मैंने चर्चा करी है कि तीन स्तरीय न्यायिक तंत्र, आइए हम इनके बारे में डिटेल में जानकारी लेते हैं कि ये तीन स्तरीय न्यायिक तंत्र क्या है। पहला, जैसे कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, पहला है डिस्ट्रिक्ट फोरम या जिला फोरम। ये जो होता है किसी भी राज्य द्वारा बनाया जाता है और किस हर ज़िले में एक या दो फोरम निर्मित किए जा सकते हैं। इसमें जो सदस्यों की संख्या होती है वो तीन होती है, जिसमें एक महिला का होना आवश्यक है और इसका जो अध्यक्ष होता है उसकी जो योग्यता होनी चाहिए वो जिला न्यायाधीश की होनी चाहिए, ठीक है। और यहाँ पे जो विवाद होते हैं वो 20 लाख रुपए तक के विवाद लिए जाते हैं। और इसमें क्या होता है कि शिकायत कौन सक, कर सकता है, उपभोक्ता या फिर उपभोक्ता संघ कर सकते हैं। और इसके अलावा जो शिकायत दर्ज होने पर जो जिला फोरम होती है, जो विरोधी पार्टी होती है, है ना, उसको क्या करती है, सूचित कर देती है। इसके बाद क्या होता है, जब अगर इसमें ऐसी स्थिति उत्पन्न हो रही है कि सैंपल्स कलेक्ट किए जाएं ताकि आ, उसको सर्टिफाई किया जाए कि नहीं, उपभोक्ता ने जो समस्या बताई है वो सही है। अगर इस तरह के नमूने कलेक्ट करने पड़ते हैं या प्रयोगशाला में उनका परीक्षण के लिए देना पड़ता है तो वो कार्य किया जाता है। और अगर यह सिद्ध हो जाता है कि वह नमूने दोषपूर्ण हैं तो उनके लिए आदेश जारी किए जाते हैं कि कुछ आदेश इस तरीके के होते हैं, या तो रिप्लेस कर दिया जाए प्रोडक्ट, ठीक है, या उस प्रोडक्ट या उत्पाद के जिस पार्ट में दिक्कत है उस पार्ट को चेंज कर दिया जाए, या तो उनके पैसों को वापस यानी उपभोक्ताओं के पैसों को वापस कर दिया जाए, या इसके अलावा क्या किया जाए, उनकी जितनी भी क्षतिपूर्ति हुई है उसको क्षतिपूर्ति को पूरा कर दिया जाए। तो इस तरीके के कुछ आदेश दिए जाते हैं। अब अगर आप देखें कि दो पक्ष होते हैं इसमें, दूसरे पक्ष की ओर क्या कर रहा है, समस्या के अगेंस्ट कंप्लेन कर रहा है, तो अगर दोनों पक्षों में से किसी भी एक पक्ष को डिस्ट्रिक्ट फोरम यानी जिला फोरम या जिला आयोग से कोई समस्या है तो उस स्थिति में क्या होगा, या उसके उन्होंने जो डिसीजन दिया है वो उनको मान्य नहीं है, तो 30 दिन के अंदर वो क्या कर सकते हैं, राज्य आयोग में अपील कर सकते हैं। तो ये था डिस्ट्रिक्ट फोरम। इसके बाद हम राज्य आयोग की बात करेंगे तो राज्य आयोग में क्या होता है, उसमें भी तीन सदस्य होते हैं, उसमें भी एक महिला का होना ज़रूरी है और उसमें जो अध्यक्ष होगा उनकी योग्यता किसकी होनी चाहिए, उच्च न्यायालय के न्यायाधीश की योग्यता होनी चाहिए। और जो हमारा राज्य आयोग है वहाँ पे विवाद 20 लाख रुपए से 1 करोड़ रुपए के बीच के विवाद लिए जाते हैं। और इसके अलावा इसमें शिकायत जो है उपभोक्ता या उपभोक्ता संघ कर सकते हैं। इसके अलावा जो हम देख रहे थे कि शिकायत दर्ज करने पर जो है राज्य आयोग जो है उनके जो अधिकारी हैं वो क्या करते हैं, विपक्षी पार्टी को इसके बारे में बता देते हैं या उसकी उनको कम्युनिकेट कर देते हैं। और इसके बाद जैसे कि मैंने जिला फोरम में बताया था कि अगर कोई नमूने लिए जाने हैं परीक्षण के लिए तो वो लिए जाते हैं, अगर वो सिद्ध हो जाता है तो जो आदेश जिला फोरम में दिए गए थे कि या तो आप पूरे प्रोडक्ट को चेंज कर दो यानी उत्पाद बदल दीजिए, या उस उत्पाद के किसी किसी एक पार्ट में प्रॉब्लम है तो वो टेक्निकल प्रॉब्लम सॉल्व कर दीजिए, या फिर आप उनके पैसे वापस कर दीजिए, या फिर उनको जो क्षतिपूर्ति है वो दे दीजिए। तो इस तरह के आदेश दिए जाते हैं, ठीक है। और इसमें भी एक प्रावधान है कि अगर दोनों पार्टी में से कोई भी एक पार्टी अगर दिए गए न्याय से सेटिस्फाइड नहीं है, ठीक है, तो वो क्या कर सकते हैं, तीस दिन के अंदर क्या कर सकते हैं, राष्ट्रीय आयोग में क्या कर सकते हैं, अपील कर सकते हैं। अब हमने दो स्तरीय न्यायिक तंत्र देख लिए। अब तीसरा हम देखते हैं वह है राष्ट्रीय आयोग। राष्ट्रीय आयोग में क्या होते हैं, चार सदस्य होते हैं, इसमें भी एक महिला का होना ज़रूरी है और इसके जो अध्यक्ष होते हैं उनकी योग्यता क्या होनी चाहिए, वो उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश की योग्यता होनी चाहिए। और इसमें जो विवाद होता है एक करोड़ से ज़्यादा रुपयों का लिया जाता है। और इसमें भी सेम प्रोसेस होती है जैसे कि डिस्ट्रिक्ट फोरम में थी और राज्य आयोग में थी। और अंतिम इसमें क्या होता है, अगर इसमें दोनों पार्टियों में से कोई भी एक पार्टी अगर जो डिसीजन दिया गया है उससे सेटिस्फाइड नहीं है तो 30 दिन के अंदर वो क्या कर सकते हैं, उच्चतम न्यायालय में अपील फिर से कर सकते हैं। तो इस तरीके से हमने तीन स्तरीय न्यायिक तंत्र जाना और वहाँ पर किस तरीके का कार्य होता है और किया जाता है उसके बारे में जाना।
बच्चों, आइए हम देखेंगे उपभोक्ता संगठनों तथा गैर सरकारी संगठनों की भूमिका, जिसे हम इंग्लिश में कहते हैं role of consumer organisation and non government organisation NGOs. हम यहाँ एनजीओज़ की बात करेंगे, लेकिन उससे पहले जैसे कि हम सब जानते हैं कि जो भारत की सरकार है वो उपभोक्ता संरक्षण के लिए कई कदम उठा रहे हैं, जिससे कि जो भारत के उपभोक्ता हैं उनका संरक्षण किया जा सके। अब बच्चों, जो ये एनजीओज़ होते हैं ये भी जो है ऐसे कार्य करते हैं जिससे कि उपभोक्ताओं का संरक्षण किया जा सके या उनका जो है अलग तरीके से लाभ न उठाया जा सके। ऐसे तो जो हमारे देश में 500 से ज़्यादा जो है एनजीओज़ चल रहे हैं, लेकिन कुछ जो मुख्य एनजीओज़ हैं उनकी लिस्ट आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। आइए अब इन लिस्ट को देखने के बाद हम यह देखते हैं कि इन उपभोक्ता जो संगठन है उनके क्या कार्य हैं। जो पहला कार्य आप स्क्रीन पर देख रहे हैं वो है उपभोक्ता जागरूकता का विकास करना, उपभोक्ताओं को शिक्षा प्रदान करना। अब सबसे पहला कार्य इनका यही होता है कि किस तरीके से अपने उपभोक्ताओं को शिक्षा प्रदान की जाए कि वो अपने साथ होने वाले शोषण से बचें। इसके लिए वे क्या-क्या करते हैं, छोटी-छोटी जो पुस्तकें होती हैं, पत्रिकाएं होती हैं और जो विश्लेषण लेख होते हैं, इनको ये प्रकाशित करते हैं। साथ ही साथ संगोष्ठियाँ आयोजित करते हैं, सम्मेलन आयोजित करते हैं। साथ ही साथ महिलाओं को उपभोक्तावाद का विशेष ज्ञान देते हैं। साथ ही क्या करते हैं, उपभोक्ताओं को अपनी सहायता स्वयं करने की शिक्षा प्रदान करते हैं और उचित उपभोग प्रमापों का पालन करने के लिए किसको प्रेरित करते हैं, उपभोक्ताओं को। तो इस तरीके से ये पहला कार्य आपने जाना। दूसरा कार्य इस प्रकार है कि विभिन्न उत्पादों के आंकड़े एकत्रित करना व उनका निरीक्षण करना। इसमें क्या करते हैं, जो मार्केट में अवेलेबल जो प्रोडक्ट्स हैं, हम किसी फूड आइटम का ही ले लेते हैं। आपने अगर कुछ समय पहले एक उदाहरण सुना होगा, जो नूडल्स, मैं नाम नहीं लूँगी उस ब्रांड का, आया था और उसमें लेड की मात्रा ज़्यादा होने के कारण, स्पेशली उसमें जो हम मसाला डालते हैं उसमें लेड की मात्रा ज़्यादा होने के कारण क्या हुआ था कि उस पर रोक लगा दी गई थी। यही एनजीओज़ का काम होता है और इसके अलावा भी ऐसे कई उपभोक्ताओं का निरीक्षण करना जो कि अपने जो उपभोक्ता हैं उनका शोषण कर रहे हैं या उनको किसी भी प्रकार से नुकसान पहुंचा रहे हैं, उनको बचाना। तो इस जो बिंदु में हम यही समझते हैं कि इसमें होता यह है कि जो एनजीओज़ हैं या जो गैर सरकारी संगठन हैं वो क्या करती हैं, उन उत्पादों की जांच करती हैं और उन उत्पादों में अगर कोई खामियां पाई जाती हैं तो उससे शासन को अवगत कराती है तथा उसके लिए कोई उचित कदम लेने के लिए उनको प्रेरित करती है। हम आगे बढ़ते हैं और इसके तीसरे कार्य को देखते हैं। तीसरा कार्य कहता है कि उपभोक्ताओं के लिए शिकायत दायर करना। तो अब इसमें कैसे शिकायत दायर करेंगे? अब जो उपभोक्ता जो हैं अपने आप को इतना स्ट्रांग महसूस नहीं करते कि अपनी बात सामने रख सकते हैं, ठीक है? तो क्या करते हैं, उनकी जो बात है उनको वो खुद क्या करते हैं, सामने रखते हैं और उन मैन्युफैक्चरर्स के ख़िलाफ़ या उन ब्रांड्स के ख़िलाफ़ या उस कंपनी के ख़िलाफ़ क्या करते हैं, कोर्ट केस कर सकते हैं, क्योंकि वो जो कंपनियां हैं वो उन कंज्यूमर्स का क्या कर रही हैं, शोषण कर रही हैं, उपभोक्ताओं का क्या कर रही हैं, शोषण कर रही हैं। और इसके लिए वो लोग क्या करते हैं, उनको इस चीज़ का ज्ञान देने के लिए कि उनके पास वो शक्ति है कि वह अपना शोषण होने से बचा सकें, उसके लिए उन्होंने कई ऐच्छिक शिकायत केंद्र भी खोल रखे हैं। इसके बाद हम आगे बढ़ते हैं चौथे बिंदु की ओर, जिसे कहते हैं मिलावट आदि के विरुद्ध आवाज़ उठाना। अब इसमें क्या-क्या चीज़ें हो सकती हैं बच्चों, जैसे जमाखोरी हो सकती है, चोर बाजारी हो सकती है आदि, ऐसी कई चीज़ें होती हैं जिससे कि उपभोक्ता का शोषण होता है। इन सभी चीज़ों के बारे में जानकारी रखना, साथ ही साथ इन सभी चीज़ों को रोकना। आपने नायक फिल्म के एक सीन में देखा होगा, उसमें उन्होंने देखा कि मिलावट किस तरीके से होता है। जो तराजू होता है या जो प्रमाप नापने वाला उपकरण होता है, उसमें कुछ इस तरह की चीज़ों को जोड़ दिया जाता है या कुछ ऐसा जुगाड़ लगाया जाता है जिससे कि कम क्वांटिटी में प्रोडक्ट जो है या कम मात्रा में जो उत्पाद है वो उपभोक्ता को दिए जाए, जिसकी रिक्वायरमेंट जितनी है उसको उतना नहीं मिलता है। तो इन सब चीज़ों से बचने के लिए ये जो चौथा बिंदु है, मिलावट आदि के विरुद्ध आवाज़ उठाना, ये भी एक कार्य होता है एनजीओज़ का। हम पांचवें कार्य की ओर बढ़ते हैं। पांचवा कार्य कहता है कि शैक्षणिक संस्थाओं की सहायता करना। अब क्या होता है, जैसे कि इस बुक में आप देख रहे हैं आपके सिलेबस में ये चैप्टर को इंक्लूड किया गया है, ठीक है, उसी तरीके से विभिन्न शैक्षणिक संस्थाओं में Consumer Protection को यानी उपभोक्ता संरक्षण को बढ़ावा देने के लिए इस तरह के टॉपिक या इस टॉपिक को उनके सिलेबस में जोड़ना या ऐड करना भी उनके कार्य के अंतर्गत आता है। हम आगे बढ़ते हैं, वो है उपभोक्ता संरक्षण को बढ़ावा देना। जो एनजीओज होती हैं वो उपभोक्ता संरक्षण को बढ़ावा देती हैं, इसके लिए वो कई तरीके के कार्य भी करती हैं। अब जो सातवां और अंतिम बिंदु है वो कहता है सरकार की सहायता करना। सरकार की सहायता कैसे करेंगे भाई, क्या होगा, उसमें अलग-अलग तरीके से डेटा को इकट्ठा किया जाएगा और जहाँ से यह मालूम पड़ता है कि नहीं यहाँ उपभोक्ताओं का शोषण हो रहा है, वहाँ उस डेटा को या उस जानकारी को निकाल कर क्या किया जाएगा, गवर्नमेंट को सौंपा जाएगा और गवर्नमेंट से रिक्वेस्ट किया जाएगा कि उनके लिए कोई उचित कदम उठाया जाए जिससे कि उपभोक्ताओं को शोषण से बचाया जा सकता है। तो इस तरीके से भी जो है एनजीओ सरकार की सहायता करते हैं। तो बच्चों, इस तरीके से आपने क्या जाना, जो एनजीओ को जाना और उनके कार्यों को जाना। आइए इस चैप्टर का लास्ट बिंदु देखते हैं कि वो लास्ट बिंदु क्या है। इस चैप्टर का लास्ट बिंदु है समाचार पत्रों की भूमिका। कुल मिला के ये क्वेश्चन ऐसा राइज हो सकता है या पूछा जा सकता है कि उपभोक्ता संरक्षण में समाचार पत्रों की क्या भूमिका है। जैसे कि आप लोग बहुत अच्छी तरीके से जानते हैं कि जो समाचार पत्र हैं वो एक बहुत अच्छे कम्युनिकेशन का साधन है हमारे देश में। मतलब यहाँ पर क्या होता है, 70 टू 80 परसेंट लोग जो हैं वो न्यूज़पेपर पढ़ते हैं। अब उपभोक्ता संरक्षण का क्या रोल आता है या समाचार पत्रों का उपभोक्ता संरक्षण के लिए क्या रोल है, अब इस बात की चर्चा करते हैं। क्या हुआ, द इंडियन एक्सप्रेस नाम का पहला न्यूज़पेपर था जिसने ऐसे आर्टिकल्स छापना शुरू किए और एक ऐसा कॉलम बनाया जहां पर उपभोक्ताओं के शोषण को लिखा गया या प्रेषित किया गया, साथ ही साथ उनके शोषण से अगर उनको बचाया गया है तो उन चीज़ों को भी उन्होंने हाईलाइट किया। इससे क्या हुआ, द इंडियन एक्सप्रेस नाम का जो न्यूज़पेपर था वो बहुत ही प्रसिद्धि को प्राप्त हुआ। तो इसको देखकर, यानी उनकी सफलता और प्रसिद्धि को देख करके जो अन्य समाचार पत्र हैं उन्होंने भी क्या किया, उन्होंने भी एक अपना आर्टिकल सेक्शन बनाया या अपना एक कॉलम बनाया जहां पर क्या होगा, उपभोक्ता संरक्षण के बारे में डिस्कशन होगा। ये केवल नेशनल न्यूज़पेपर्स में ही नहीं बल्कि जो छोटे-छोटे क्षेत्र के जो समाचार पत्र होते हैं उन्होंने भी ये कॉलम अपने न्यूज़पेपर में, समाचार पत्र में ऐड किया। तो बच्चों ये थे समाचार पत्रों की भूमिका। आशा है यह अध्याय आप लोगों को बहुत अच्छी तरीके से समझ में आया होगा और आपके एग्जाम्स में अगर इस टॉपिक से कोई भी रिलेटेड क्वेश्चंस पूछे जाते हैं तो आप लोग उसे बहुत अच्छी तरीके से लिखेंगे। धन्यवाद।